लगभख चार हजार दोसो धर्म है इस दुनिया में और उनकी वज़े से राचाने कितनी लोग हर दिन मरते हैं, मारते हैं लेकिन तुम चैसों ने एक नए धर्म को चनम दिया है मार दूँगा सबको या खुद मर जाओगा किलर जो भी है, वो कियाम मुझरिम नहीं है लेकिन वो अपने दिमाग में एक सिपाही है जो सत्त के लिए लड़कर जूट पर जायते चाहता है पात साल पहले मेरी बीवी मर गई थी, तब से मैं सटक गया हूँ अब तुझे एसी मौत मारोगा कि तू इस चनम में चलेगा बंदूग दिगा कर डराता है क्या? बंदूग तो सिर्फ शौक के लिए रबता हूँ तगाने के लिए नाम ही काफी है इंदर्थ आंख लेज चनम तक चलेगा तुम इस्टर्ण यॉरप इंचार्ज केके के साथ महा जाओगा तो तो टोटी मज्री बहुत पकड़ ली अब मगरमश पकड़ने की बारी कानून को हाथ में लेने का हक सिर्फ कानून के हाथों को होता है हम खाकी वर्दी वाले उसे खाक में मिलाएंगे यस साले कुछ होडना नहीं है अब दिए लगे पस्टर्स नहाओ अब लगे लगेज़ नहीं दो नहीं नहीं है? वो जो शहर में पुलिस वालों को मार रहा है? वो तो? तुम्हारी आखे किसी गिलर की नहीं ही? लो चुब है लो बेगा है सुपरहेवोजीन, पूपर से मैमीन, मामला संकीन सरकारी रिवॉल्वर की खोली में आज भी बहुत तम है तू बचेगा नहीं दो टके की जान लेने नौ मिलिमीटर की खोली नहीं छप पन इंच का जिकरा चाहिए प्रेश को मारने के लिए सरकार जो रखम देती है उससे जाला तो एक ट्राफिक पुलीस हवलदार एक हफते में कमा सकता है एक शपत आपने लिए अपनी वर्दी अपने फर्स के लिए एक शपत मैंने लिए बाबा इस मैडल की खोई होई इजद लोटाने की जिने खाकी पहनने का हाक नहीं उन्हें खाक में मिलाने की रोक कर दिखा रोकोंगा और ठाकोंगा और ठाकोंगा और अब्राइब कभी बुलेट रूफ जाके प्रेंगे अपने आपका सच और मेरा सच ये कैसे हो सकता है आपको इंवेस्टिकेशन के बार में सुनना नहीं है ना सर लेकिन अनफॉटनेटली इस इंवेस्टिकेशन के अलावा I have nothing मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्मे उजायते नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता घिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फार्मूलों में जकड़ी सत्मे उजायते में मिलन निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्मे बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्मे जयते में दोहराय गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पुलिस कर्मी को चुन-चुन कर जला देता है पुलिस विभाग में हलचल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनुच बैचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वा इस पुलिस के दुस्मन को ढोड़ निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवांज को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात कलता है और चुनेती देता है सिवांज के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वा उसको पकड़ने के करीब पहुंच जाता है क्या वा बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्याओं क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते है कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खुलता है कि बीर हत्याओं क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारादी के हत्याओं में कोई कनेक्शन नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुस्मन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वा धेर सारे पुलिस आफसर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वा भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेकर ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बजाने जैसा रहता है सार्याम पिट्रोल पंपर और पुलिस थाने में घुश कर वह अपना काम कर जाता है दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वह असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बात भी गले नहीं उतरती क्यों वह अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा की किसी भी तरह फायट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सिन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सीन एक्षन प्रेमियो को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इन में कई उन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जॉन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जॉन अबरहम का चेहरा पूरी फिल में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जॉन की पौल खुल जाती है मनोज बाजपरी अब एक जैसा भीने करने लगे हैं बागी टू का ही एक्स्टेंट सत्मे जैते में नजराता है नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए आईसा का अभीने निरास जनक है सत्य में जयते के बारे में सत्य बात यही है कि इससे दूर ही रहा जाए तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम आप अक्रम सा साथ काम नहीं करते ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्षे की जिगा जौन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयच करम मसाला और हाउस फुल जैसे फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छेक मार हौकी खलाड़ी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को भुनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फश कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौझूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिंदा जला कर वो सत्त की जीत करना चाता है इस हट्यार को रोकने के लिए डिसी पी सुवान सिनमनुज बास्भी को काम पर लगा जाता है और चुहे बिल्ली के इस खेल में कई पुलिस वालों की मौत के बाद जो होता है उसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इससे पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्मे बना चुके हैं ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपरिमेंट हैरत करता है हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरास कैपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्चर कुमार की फिल्म कबर इस बैक का हायंग और आपको दिखाए देगा लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले दिशबक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है फिल्म में नुरा फतेही का दिल बरगाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में हैं फिल्म का बेगराउंड इसकोर भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मनुज बाजबे की डालॉग शीटी बजाने लाइक है और पिर इस फिल्म में जॉन का मसामका मसलपा확 को कल की जिम के लिये प्रे गरता है मनुज बाजबे फिल्म में वही करते हैं जो करने में एकसपर्ट है वो आपको बांध लेते हैं और कमझजूर स्क्रिप्ट से आपका मजा खराब नहीं होने देते जहां John Action में हिट है मनुज बजबि परेजिंस में ही कमाल कर देते हैं फिल्म में डेबू कर ही ऐसी सरमा अच्छा बी ने करती है और इपने केंडार में अच्छा काम करती है इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिश पॉइंट है फिल्म की predictable कहानी हलाकि फिल्म एक मसाला इंटर्टेइनर है और अगर आपको परमाड़ू अच्छी लगी थी तू ए फिल्म आपको बहुत पसंदाने वाली है हलाकि अगर आप लौजिक श्नेमा देखने वालों में से हैं तो ए फिल्म आपको आधे गंटे महीं परेशान कर सकती है ये मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले किरप्सन पर वेश्ट है बीरनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बीर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामय अब नहीं होती तो डी सीपी सिवांस यानि मनुज बाचपई को ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोसिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बीर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है डी सीपी सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस वाफसर है जो किलर के माइंट में चलने वाले प्लैन को क्रै कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये इस क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गए है इस फिल्म के साथ यही इसू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पुएंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते हैं फिल्म का डारेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब है आप डिशाइड नहीं कर सकते कि दोनों मेंसेच ज्यादा खराब क्या है फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफेरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेशर डालॉग ने फिल्म को कॉमड़ी बना दिया है सीरियस सीन में भी फिल्म के डालॉग फ़नी लगते हैं फिल्म को सिरिसली लेना इंपॉस्बल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एटिट्यूड के अलावा वे किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वे स्क्रीन पर कौन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इस से कोई मतलब नहीं लगता क पिलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्सप्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिरुएंज सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती ह बीच को साप करती है एंजियो में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है ऐसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपे ने अपने किरदार के सार नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेकूपिया उनके सांदार अभिने पर भार निपड़ती है अमरता बागी के अल्बम का मीजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोन अबरहम अब एक संथिलर सत्मय जयते के साथ हाजिर थे गुच्च्चे से भरा बैठा एक सक्स कैसे किले दम पर करफ्च्च के खिलाप लड़ता है इससे सत्मय जयते में दिखाने की कोस्स की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जयते सतिता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते भी आपको कई बार सत्तर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की पुलिस फोर्ष में फैले करप्सन पर आधारित है फिल्म में जौन अबरहम जिस स्कुर्दार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की च वक्ति के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पराच्छाई की चीर जैसे बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की कोशिश में ये फिल्म बेहद नाटकी लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लचर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते हैं फिल्म यथार्थ से दूर दिखाई देती है, हलाकि जान कई अक्षिन स्रिक्वेंस में परभावित करते हैं, टायर फारते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए, उन्होंने एक एंगरी एंग मैन की भूम का निभाई है, मनोजबाच पे इस तरह के र और दोस्त अक्षे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम अब मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमार हैं, भारी डायलॉग डिलिबरी और एक्षिन मसाला फिल्में काफी पसंद हैं, तो ये फिल्म एक बार देखी जा सकती है, फिल्म की कहानी सामान ये समवादो को काफी दमदार तरीके से लिखा गया है, जिसकी वज़े से कहानी सुनते वक्त सिल्सलेवार घटनाय देखना दिल्चस्प हो जाता है, फिल्म का एक्षिन जबर दस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षिन और समवादो को दर्शाय गया है, उसी तरह का फ्ल में लाए गया स्टायल को अच्छे तरीके से दर्शाय गया है, मनुज बस पर एक बार फिर से दंदार एक्टिंग करते नजर आते हैं, वही एक्षिन के लिए मसहूर जानबर हम पूरी तरह से किर्दार में डूबे नजर आते हैं, मनिश चौधरी और आईसा सर्मा का काम ही सहज है, हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है, हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरित फिल्में बॉक्स आफिस पर लगातार चाही रही, लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गया कि वे, लाजवाब ख दर्शकों के सामने आई है, इसमें एक्सन के लिए जौन अबरहम है, अभिने के लिए मनोजबास पे ही हैं, आइटम सांग के लिए नूरा फते ही हैं, और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है, सत्य में जाते ऐसी हिंसक से भरी फिल पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी, यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है, सिर्फ हिंसा की भरमार है, पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ इसमें फैल हो गई, सत्मे जैते इंतकाम और अच्छाई के सालों पुराने आइडिया को बेचने की कोईस्स कर रही है, लेकिन इसका अतिनाटकी पर दरसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है, जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे अच्छा कर सकते हैं, लेकिन कभी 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 या कापी भयान अखो जाता है, सच यह है कि फिल्म की कहानी आज के समय में कापी परसंगी गए, लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमज़र बनाता है, सत्मे जैते देश भक्ती और सोसल मैसेज दे लेगा ऐसे में यदि आप मसाला इंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जारही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्त में जयते इसे बहुत ही सिंपल है बीर अरनी जोनाबरहम एक आटिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारण हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्सन को मिटाना अपने इस मकसर को पूरा करने के लिए बीर करप्सन कर रहे है पुलिस वालों को जिंदा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है डी सी पी स्वांसिनी मनुच बाजबे की इंटरी और तब ही शुरू होता है लुका छिपी का ये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुझ बैजपे के तो हर बार की तरह है एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीद लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुझ बैजपे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टिंग से सर्मा ने अपने किलदार को बाखोवी निभाया है डिरेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत अच्छी चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के मुजिक की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नौरा फतेही का आतार लोगों को काफी पसंद आये था फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे खास करके हम बात करें जौन अबरहम और मनौज बास्परी की डालॉग की तो आप को सिर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन है तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है सत्मय जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशित 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्शन थिल्र फिल्म है टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म शूट आउट एट वाडरा जोकी 2013 में आई थी के बाद जॉन अबरहम और बैसपे के बीच दूसरे सहियों को ये चिने हित करती है इसको निर्देशित के था मिलन मिलाब जाफेरी ने इसमें संगीत दिया था साजित वाजित और तनिस बास की रोचक कोहली और को प्रभू मुकरजी में इसमें बैगराण मिजिक दिया था संजे चोधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई ही थी 110 करोड रुपे सत्मय जैते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्स 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्स 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनेमा घ्रोव मेरे लिजुई थी 25 स्क्रीन पर सुरू हुई इस फिल्म को समिशको से मिली चुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अभनी तरीमा काक्ती की सपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मे जैते को दर्शकों ने खोब सराहा और A-rated फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स आपस पर सफल रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलिबुट फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 billion सत्मे जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतर्क बीरेंद्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधकारी स्वांस राथोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है वा बरिष्ट चारियों का सफाय करने के लिए जिंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नमक पहसुचिकस्च के साथ गहनिश शंबंद भी बनाता है बढ़ती लासो की संखे से चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला ने हत्यारे को पकड़ने के लिए कमानदार अधकारी स्वांस को बलाया आज बदलने वाले एप्लिकेशन का उप्यों करते विए बीर सिवांस को फोन करता है और एक भरष्ट रदकारी को जान से मारने की धमकी देता है सिवांस को बिश्वास दिला जाता है कि एक प्लिस स्टेशन को निशाना बने गया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरष्ट प्लिस वाले को लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जान सुरू करता है और हट्था के पैटर्न को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाचु वाई अच्छर से शुरू होने वाले एक स्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिनों हत्यारे के प्रतिच्छा कर रहे हैं एक पुलिस वाले के रूप में पर्चन बीर पुलिस स्टेशन में परवेश करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परतालित करता है निदोस संदेख्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पलिस वाले को जलता हुआ देखने के लिए इस टेशन पहुंचता है बीर भागने में सफल हो जाता है और बाद में सिवांस को उसके घर पर मिलता है जहांए दोनों भाई होने का खुलासा करते हैं बीर और सिवांस अस्पताल जाते हैं जहां जला हुआ अधिकारी जिन्दा पाय जाता है, बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना बनाता है, और चुपके से कमरे में खुच जाता है, अधिकारी को एक बार फिर आग लगा देता है, साहरन बजने की आवास सुनकर सिवांस कमरे में आता है, और दरवाजा खोलते है एक भी स्पोर्ट की चपेट में आ जाता है बीर बाथरूम में लोटता है खुद को घाल पाता है और पीछे से हत्यारे द्वारा हमला किये जाने का नाटे करता है बाद में सुवान सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों के ओ एक सुरचित घर में एकटा करता है लेकिन बीर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है और सिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बजनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिवानस उसका पीछा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पता है सिवांस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतन्कित पुर्षो के पैंटिंग जो मारे गैथकारियों से मिलती जुलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्प समर्पड करने केले कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिवांस को बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पिता के मरती हुई थी सुकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फ़साया क्योंकि उसने पलिस बल में किसी को भी रिसुत देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सुन उपर करने का फैसला किया पहल इस से पहले कि सुकला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पलिस की सेना को बुलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पलिस कर्मियों को मार डाला और सुकला को किनारे कर दिया रून रोकने के कई अनुरुद्धों के बाद एक अनुच्छिक सिवान्स सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हलाएकि सुकला के सरिल पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को मحسوس करना अभी भी बीता जा है और अपने पिता के पदख के पास एक माचिस पड़िवी है, जिसमें लिखा है सत्ति में उजयते, एक मरतववा बीर उसे जलाता है, और सुखला को आग लगाकर मार देता है, सिवांस और सिखा तब के पास जाते हैं, जो सिवांस को उनके पिता दोरा सिखाई के सभध सुना जाने के लिए कहता है वह उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में ही बीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म पंद्रा के दुजर अठार को भारती सुतंतरता दिवसके मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी ज अगी साजिद वाजी तनिश बाक ची रचक कोहली और आरको प्रबोमखर जी दौरा रचित थे जबकि गी सब्वीर रहमत कुमार आरको प्रबोमखर जी दानी साबरी और एक्का दोरा लिखे गैए थे बेग्राण इसकोर संझी चोधर रचित था फिल्म का पहला की नाइं चार जुले 2018 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कल्पना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फतेही ने बेली डांस किया या गित गित के साथ सबी संस्क्रडों अर्भी भासा सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियोन बीच इस पे इस गाने को मिले थे फिल्म का दूसरा गित पानियोसा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुले 2018 को रिलीज किया गया था जिसे 26 जुले 2018 को वाजित खान दौरा फिर से बनाय गया और गया था 14 अंतिम की तेरे जिसा जिसे आर्गो प्रभू मखरजी और तुलसी दौरा गया गया था एक अगस्ट को रिलीज किया था 2018 संट्रेग एक अगस्ट 2018 को टी सिरीज दौरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार एहरम, तेरे जिसा जिसे गया था तरेश बाज की रोचक कोली, चाजित वाजित अर्खोंने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थिरी, गोल्ड और बागी टू के बाद 2018 की पांच यह सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.218 करोड और 10.26 करोड का सुद्ध संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रह 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रह सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेश सी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्मिजयत्य का विस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अब्रहम और दिव्या खोशला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बास्युकल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफिरी द्वारनी देशित और भुशल कुमार करशल कुमार मोनिस्सा अडवाणी मधु भोजवानी और निखल अडवाणी द्वारनी द्वारनी रिमित होगी सत्मिजयत्य टू सेर्शक्स या 13 मई 2021 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्मिजयत्य नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फारमूलों में जकड़ी सत्मिजयत्य में मिलन निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्में बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराय गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पलिस बिभाग में हल्चल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनेज बचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वह इस पलिस के दुस्मन को ढोड़ निका ले बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवांस को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात कलता है और चुनेती देता है सिवांस के साथ एक सूत्र लगता है जिससे वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वा बीर को पकड़ लेता है, बीर ये हत्या क्यों कर रहा है, इसके जवाब फिल्म में मिलते हैं, कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यह राज खुलता है, कि बीर हत्या क्यों कर रहा है, तो उस घटना में और बीर दोरा दी गई हत्याओं में कोई connection नजर नहीं बीर को जब पता था कि उसका दुस्मन कौन है, तो उसी आदमी को खतम कर सकता था, वा धेर सारे पुलिस आफसर की हत्या क्यों करता है, ठीक है कि वा भरश्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है, लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोड़ने की कुश जिसकी है, वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है, शुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है, लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है, तो फिल्म का गराप नीचे की और तेजी से आने लगता है, और आखरी के घंटे मे तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती, बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है, सारयाम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुश कर वा अपना काम कर जाता है, दूसरी वार सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिख प्रकानी थी, इसलिए बाद डाल दी गई, मिलन मिलाब जाफिरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा कि किसी भी तरह फाइट सीन डाले जाएं, उन्हें स्टाइलिस बनाया जाए, बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं, यही हाल समवादों का है, सीन में किसी भी तरह स प्रक्सा रहा, कैसा भी सीन हो, उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता, फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है, लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं, तो जो उनकी पौल खुल जाती है, मनोजबाजपरी अब एक जैसा भीने करने लगे हैं, बागी टू का ही, पूर ही रहा जाए तो अच्छा है, किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम आपकरम सा साथ काम नहीं करते, ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्छे की जगा जोन के लेने के बाद से, दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है, आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार, देसी बॉयज करम मसाला और हाउस फुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं, लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे, जहां च्छे कमार हौके खिलाडी और कोचे तपन दास की बाइपिक क के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे, वही जौन अबरहम और मनुजबास भी के पास सत्त में उत जायते थी, इस फिल्म की कहानी बहस्तरल है, पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे कर अपसन के आरोब में फश कर आत्म हत्या करते देखने वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है, पुलिस फोर्स में मौज़ूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना, करप्ट पुलिस वालों को जिन्दा जला कर वो सत्त की जीत करना चाहता है, इस हत्यारे को रोकने के लिए डी सीपी सुवां सिने मनेजबास भी को काम पर ल आ चुके हैं, ऐसे में देशभक्ती के साथ उनका एक्सपरिमेंट हैरत करता है, हाला कि देशभक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसवाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरास कैपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में खायदे का, लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले देशभक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है, शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है, फिल्म में नुरा फतही का दिल बरगाना अपना काम ठीक से करता है, और इस गाने को वो सुपर हिट, सुपर हाट आ जाने लाइक हैं, और फिर इस फिल्म में जॉन का मसा, अमका मसलप और आपको कल के जिम के लिए प्रेयर करता है, मनुजबाजबे फिल्म में वही करते हैं, जो करने में एक्सपर्ट हैं, वो आपको बांध लेते हैं, और कंजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नही काम करती हैं, इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की प्रेडिक्टेबल कहानी, हाला कि फिल्म एक मसाला इंटर्टेनर है, और अगर आपको परमाड़ू अच्छी लगी थी, तो ये फिल्म आपको बहुत पसंदाने वाली है, हाला कि अगर आप लाजि की फिल्म की कहानी, पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर वेश्ट है, बेरनी जौन अबरहम एक आर्टिस्ट है, लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है, बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है, और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है, जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामे अब नहीं होती, तो DCP सिवांस, यानि मनुज बाचपई को ये केस दिया जाता है, सिवांस किलर को पकड़ने की कोशिस करता है, और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है, बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है, DCP सिवांस राथोर एक इमानदार पुलिस वाफसर है, जो किलर के माइंट में चलने वाले प्लैन को क्रै कर लेता है, कहानी में आगे क्या होता है, कि ये स्क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये हैं, इस फिल्म के साथ यही इसू है, इसकी सांदार सुरुआत होती है, और एक पुइंट प फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफेरी ने ही कहानी लिखी है, उनके सिगनेसर डालाग ने फिल्म को कॉमेडी बना दिया है, सीरियस सीन में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं, फिल्म को सीरिसली लेना इंपॉसबल है, जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर र रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिर्वाइन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीज को साप करती है एंजीयो में बच्चों को पढ़ाती है और उनका रोल बहुत छोटा है फिल्म में रोना फतेही का डांसिंग आइटम नंबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लवा आतिप असलम का पानियों सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का म्यूजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देकर अपना टाइम और पैसे बर बाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जनबरहम अब एक संथिलर सत्मय जायते के साथ हाजिर थे गुच्छे से बरा बैठा एक सक्स कैसे कले दम पर करफ्षन के खिलाप लड़ता है इसे सत्मय जायते में दिखाने की कोशिस की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है ल और इस घटना के बाद ही फिल्म का प्लाट तैयार होता है यह फिल्म सिस्टम से लड़ते है एक युवा की कहानी है जो करफ्ट पुलिस वालों को ठीक आने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फहले करफ्षन पर अधारित है फिल्म में जो अन अबरहम चिस किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिपता है वो इसको पकड़ने का जिम से बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की कोशिश में ये फिल्म बेहद नाटकी लगती है फिल्म की कहानी आज के दौर में परसंगिक है लेकिन लचर स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते हैं फिल्म यथार्थ से दूल दिखाई देती है हालाकि जॉन कई अक्शन डालाक से वे दर्सकों को बांद कर रखते हैं नियू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉन्पिन नजराई हैं फिल्म परमाडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्शे कुमार की राह चलने वाले जौन अबरहम और मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अ कहानी सुनते वक्त सिल्स लेवार घटनाय देखना दिल्चस्प हो जाता है फिल्म का एक्शन जबलदस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्शन और समवादों को दर्सा आ गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुज बाजबे के बीच चोर सिपाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से जचती है फिल्म का बैग्राउंड स्कोर बढ़िया है और भरस्टा चार खतम करने के लिए परियोग में लाए गया स्टाइल को अच्छे तरीके से दर्सा आ गया है मनुज बाजबे एक बार फिर से दंदार एक प्रेंणर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरिक फिल्में बाक्स अफिस पर लगातार चाही रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गया कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के म अबिने के लिए मनोजबास पे ही हैं आइटम सांग के लिए नूरा फते ही हैं और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्में जाते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित होरो निजाना अबरहम हर कथ मजरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वजह है कि भरष्टाचार का अरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है स मनुज बाजपी और जान अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इस क्रिप्ट इसमें फेल हो गई सत्मे जैते इंतकाम और अच्छाई के सालों पुराने आइडिया को बेचने की कोश्चिस कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी परदर्सन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जो अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं लेकिन कभी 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 या काफी भाया नक हो जाता है सच्छी आ है कि फिल्म की कहानी आज के समय में काफी परसंगीग है लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमज़ोर बनाता है सत्मे जयते देश भक्ती और सोचल मैसेज देने में नाकाम्याब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी और्टेन्स मसाला फिल्मों पर अपनी जेब ढीली करती है इसके लोगा लंबे विकेंट का फायदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में यदि आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जारही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्त में जयते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्षन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजिल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जाती है फिलम की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारड़ हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्सन को मिटाना अपने इस मकसर को पुरा करने के लिए बीर करप्सन कर रहे पुलिस वालों को जिन्दा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है DCP स्वांसनी मनुजबाजबे की इंटरी और तब ही सुरू होता है लुका छिपी का ये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुजबाजबे के तो हर बार की तरह एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुजवाजबे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टरस आईसा सर्मा ने अपने किलदार को बाखोवी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत अच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के मुज़ी की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नुरा फत्रही का आउतार लोगों को काफी पसंदाय था फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे खास करके हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी के डालॉग की तो आप को सिर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है सत्मय जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशित 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्षन थिल्र फिल्म है टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद जोन अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है इसको निर्देशित कैथा मिलन मिलाब जाफेरी ने लिखी गए थी मिलन मिलाब जाफेरी के दोरा इसमें संगीर दिया था साजिद वाजिद और तरिशिबाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बेगराण मिजिक दिया था संजे चोधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई हुए थी 110 करोड रुपे सत्मे जैते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्ज 2018 को सुरू हुई थी या 15 अगर्ज 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनमा घरो मेरे लिज़ हुई थी पचीस सो स्क्रीन पर सुरू हुई इस फिल्म को समिशको से मिली चुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अपनी तरीमा काक्ती की चपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मे जैते को दर्शकों ने खोब सराहा और एरेटेट फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफ़र रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉली बुट फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मे जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतर्क बिरेंत्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधकारी स्वांस राथोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरीर की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो चारियों का सफाय करने के लिए जिंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नामक पहसुचिकस्च के साथ घनिश संबंद भी बनाता है बढ़ती लासों की संखेस चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला निहत्यारे को पकड़ने के लिए कमांदा अधिकारी सिवांस को बलाया अब आज बदलने वाले अप्लिकेशन का उप्यों करते विए बीर सिवांस को फोन करता है और एक ब्रस्ट रिदकारी को जान से मारने की धमकी देता है सिवांस को बिश्वास दिलाया जाता है कि एक पलिस स्टेशन को निसाना बना गया है के पैटन को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाच वाई अच्छर से शुरू होने वाले एक स्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी शुरू करती है लेकिन वे हत्यारिक प्रतिच्छा कर रहे हैं एक पुलिस वाले के रूप में परचन बीर पुलिस स्टेशन में परबेश करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परतारित करता है निदोस संदेख्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पुलिस वाले को जलता हुआ देखने के लिए इस स्टेशन बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना बनाता है। जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खून से लटपत कर लिया और एक भरश्ट रदिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिवांस उसका पीछा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू क की नोक पर पकड़ा हुआ पाता है सिवांस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुर्सों की पैंटिंग जो मारे गयतकारियों से मिलती जुलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्ब समर पड़ करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने खुद पर मिट्टी का तिल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पुलिस बल में किसी को भी रिसुआत देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सुरूपर करने का फैसला किया पहल इस से पहले कि सुखला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पुलिस किस से नकब बलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुखला को किनारे कर दिया रुन रोकने के कई अनुरुद्धों के बाद एक अनुर्चिक सुखला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हाला कि सुखला के सरीर पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी भी बीता जा है और अपने पिता के बदक के पास एक माचिस पड़ी ही है जिसमें लिखा है सत्ति में हो जायते एक मरतववा बीर उसे जलाता है और सुखला को आगे कर आग को आग लगा कर मार देता है शिवांस और शिखा तब बीर के पाह जाते है जो शिवांस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वोई उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में ही बीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म पंद्रा के 2008 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी फिल्म के लिए संगी साजीद वाजी तनिश बाग ची विचक कोली और आरको प्रबो मखर जी दोरा रचित थे जबकि गीस सब्बी रहमत कुमार आरको प्रबो मखर जी दानी साबरी और इका दोरा लिखे गए थे बेग्राण इसकोर्शंजी से अधरी द्वारा रचित था फिल्म का पहला कि 1999 की फिल्म सिर्फ तुम से दिलबर मूल रूप से अलकाय गिनिक द्वारा गया गया और नदिम सरोड द्वारा रचित इस फिल्म के लिए तनेश भास की द्वारा निहा का कड़ द्वारा पूल गाना गया गया था धोरी बनुशाली और इका की आवाज में बनाया गया है यह 4 जुले 2008 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुराफतेही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सभी संस्क्रडो अर्भी भासत सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियन बीच इस पे इस गाने को मिले थे फिल्म का दूसरा गित पानियो सा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमारने गया था 12 जुले 2008 को रिलीज किया गया था जिसे 26 जुले 2008 को वाजित खान दौरा फिर से बनाय गया और गया था 14 जिसे आर्गो प्रभू मखलची और तुलसी दौरा गया था एक अगस्त को रिलीज किया था 2018 सांट्रेग एक अगस्त दुले 2008 को टी सिरीज दौरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार एहरम, तेरेजेशा जिसे गया था तरेजबाच की रोचक कोहली, चाजिद वाजिद अरकोंे सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थरी, गोल्ड और बागी टू के बाद, 2008 की पांच वी सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.218 करोड और 10.26 करोड का सुद संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजीवन संग्रे 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रे सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेशी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्मिजेते का विस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अबरहम और दिब्या खोशला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बाद सुद्ध कल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफिरी द्वार देशीत और भुषण कमार करश्ण कमार मोनिस्सा अडवानी मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वार निर्मित होगी सत्मिजेते टू सेर्शक्स यह 13 मैं 2021 को रिलीज होने वाली थी अपरिल 2021 तक कोबिन 19 मामलों में प्रदी के काड़ फिलम की रिलीज की तारिक को इस्तुकित कर दिया गया फिलम आखिकरा 25 नॉमबर 2021 को रिलीज होई मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्मिजेते नामक फिलम उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता घिसी पिटी कहानी और बासी हो चुके फार्मूलों में जकड़ी सत्मिजेते में मिलर निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिलमें बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्मिजेते में दोहराय गया है फिलम में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पलिस विभाग में हलचल मत जाती है पलिस इंस्पेक्टर सिवान यानि मनोज बाचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वा इस पलिस के दुस्मन को ढूड निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवान्स को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात कलता है और चुनेती देता है सिवान्स के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वा उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वा बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्याओं क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते हैं कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खुलता है कि बीर हत्याओं क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारादी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुस्मन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वा धेर सारे पुलिस आफसर की हत्य क्यों करता है ठीक है कि वा भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धिरे धिरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है साहरे आम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुश कर वह अपना काम कर जाता है दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वह असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बाद भी गले नहीं उतरती क्यों वह अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा की किसी भी तरह फाइट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समादों का है सिन में किसी भी तरह समाद को डाला गया है फाइट सीन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इनमें कई उन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जॉन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जॉन अबरहम का चेहरा पूरी फिल्में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जॉन की पॉल खुल जाती है मनोज बाजपरी अब एक जैसा भीने करने लगे हैं बागी टू का ही एकस्टन्ट सत्मे जैते में नजराता है नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए आईसा का अब ने निरास जनक है सत्य में जयते के बारे में सत्य बात यही है कि इससे दूर ही रहा जाए तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम आप अक्रम सा साथ काम नहीं करते ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्षे की जिगा जौन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयच करम मसाला और हाउस फुल जैसे फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छेक मार हांकी खलाड़ी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फश कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौझूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिंदा जला कर वो सत्त की जीत करना चाता है इस हत्यारे को रोकने के लिए DCP सुवां सिने मनुजबस भी को काम पर लगा जाता है और चुहे बिल्ली के इस खिल में कई पुलिस वालों की मौत के बाद जो होता है उसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके है ऐसे में देशभक्ती के साथ उनका ये एक्सपरिमेंट हैरत करता है हाला कि देशभक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पे एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरा स्काइपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्चर कुमार की फिल्म गबर इस पैक का हायंगोर आपको दिखाए देगा लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले देशबक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है फिल्म में नुरा फतेही का दिलबर गाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में है फिल्म का बेगराउंड इसकौर भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मनुजबाजबई की डालाग शीटी बजाने लाइक है और फिर इस फिल्म में जॉन का मसा अमका मसल पार आपको कल के जिम के लिए प्रेयर करता है मनुजबाजबई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कंजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते जहां जॉन एक्षन में हिट हैं मनुज बश्पई परिजएंस में ही कमाल कर देते हैं फिल्म में डेबू कर शे सर्मा अच्छा भी ने करती हैं और इपने कृदार में अच्छा काम करती हैं इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की प्रिडिक्टेबल कहानी हाला कि फिल्म एक मसाला इंटर्टेनर है और अगर आपको परमाड़ अच्छी लगी थी तो ए फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर आप लाजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो ए फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है ये मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्शन पर वेश्ट है बीरनी जौन अब्रहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो DCP सिवांस यानि मनुजबास पर ही को ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोसिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है DCP सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस उपसर है जो किलर के माइंड में चलने वाले प्लैन को क्रै कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये इस क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये है इस फिल्म के साथ यही इसू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पुइंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते है फिल्म का डारेक्टिन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब है आप डिशारिट नहीं कर सकते कि दोनों मेंसे ज польз ज्यादा खराब क्या है फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफिरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेशर डालाग ने फिल्म को कॉमडी बना दिया है सीरियस सीन में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं फिल्म को सीरिसली लेना इंपॉसबल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एटिट्यूड के अलावा किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वो स्क्रीम पर कौन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इस से कोई मतलब नहीं लगता किल्इंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्श्परेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते वे दिखते हैं कहानी में हिरोईन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीच को साप करती है NGO में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है आईसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज का डांचिंग आइटम नंबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लावा आतिप असलम का पानियों सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का म्यूजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोन ठाक है लेकिन सत्में जैते सतिता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते भी आपको कई बार सत्तर और अस्टी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुवात में बेरेनी जाना बरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर अबरहम जिस किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्सन में लिपत है उसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सुवांस एनि मनुज बाजपई को दिया जाता है सुतंजरता दिवस के दिन रिलीज होने वाली इस फिल्म में देश भक्ति के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पर आच्छाई की चीत जैसे बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की जानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लेचर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते हैं फिल्म यथार्थ से दूर दिखाई देती है हालाकि जान कई एक्शन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फारते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उ आइसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉंटेंट नजराई हैं फिल्म पर माडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्षे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम और मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डायलॉग डिलिबरी और एक्षण मसाला फिल्मे काफी पसंद हैं तो यह फिल्म एक बार देखी जा सकती है। ग्राउंड स्कोर बढ़िया है और भरस्टा चार खतम करने के लिए परियोग में लाए गए स्टाइल को अच्छे तरीके से दर्शा आ गया है मनुजबास पर एक बार फिर से दंदार एक्टिंग करते नजराते हैं वही एक्षन के लिए मसहूर जौन अबरहम पूरी तरह से किरदार में डूबे नजराते हैं मनिश चौधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर एंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पर अधरित फिल्में बॉक्स अपिस पर लगातार अच्छा ही रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गए कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफ ही नहीं होते इसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही ज adaptation के रूम में भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्मे जाते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित होरो और निजाना अबरहम हर कथित मुझरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वजह है कि भरष्टाचार क अरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा की भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ खाय जा सकता था लेकिन स्क्रिप्ट इसमें फैल हो गई सत्मय जैते इंतकाम और अच्छाई के सालोग पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी पर दरसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने की बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमज़र बनाता है सत्मय जैते देश भक्ती और सोचल मैसेज देने में नाकाम्याब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी आडियन्स मसाला फिल्मों पर अपनी चेब ढीली करती है इसके लोग लंबे विकेंट का फायदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में ये आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जार ही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्मय जैते र पिल्म की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारण हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वह है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्शन को मिटाना अपने इस मकसर को पूरा करने के लिए बीर करप्शन कर रहे है पुलिस वालों को जिंदा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है डी सीपी स्वांसिनी मन मुणुच बैजपे की तो हर बार की तरह है एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीद लेते हैं। फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे, खास करके हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी के डालॉग की, तो आप को सिर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं, अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं, तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है, फिल्म के सबस हिंदी भांसा की एक्षन फिल्र फिल्म है, टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आउट एट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद, जौन अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है, इसको निर्देशित कैथा मिलन मिलाप जाफेर के दोरा, इसमें संगीर दिया था साजिद वाजिद और तरिशिबाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में, इसमें बैगरान मुजिक दिया था संजे चोधरी ने, इस फिल्म का बज़र था और 30 करोड रुपे, और इसकी कमाई ही थी 110 करोड रुपे, साथ में ज और अक्षे कमार अपनी तरीमा काक्ती की सपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई, फिर भी सत्में जैते को दर्शकों ने खोप सराहा, और एरेटेट फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये, फिल्म बॉक्स अफिस पर सफल रही, और चाल की सबसे ज़ को मारता है, एक इमानतार पुलिस अधिकारी स्वांसरा थोड़ को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है, जब सरेर की गिंती बढ़ने लगती है, बीर एक पेंटर और चोकिदार है, जो भरष्ट पुलिस वालों को आग लगा कर मारता है, अपने पहंचान उजाग सचिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला ने हत्यारे को पकड़ने के लिए किमानदार अधिकारी स्वांस को बलाया, अब आज बदलने वाले एप्लिकेशन का अप्यों करते विए बीर स्वांस को फोन करता है, और एक भरष्ट अधिकारी को जान से मारने की धमकी देता है, सिवांस को बिश्वास दिला जाता है कि एक प्लिस स्टेशन को निशाना बनाया गया है, जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरष्ट प्लिस वाले को इसे लड़ता है, और उसे मार डालता है, अपनी गलती का एहसास होने पर सि होने वाले एक इस्टेशन से होता है, सिवांस और उसकी टीम इस्टेशन का पता लगाती है, और निगरानी शुरू करती है, लेकिनों हत्यारे के प्रतिच्छा कर रहे हैं, एक प्लिस वाले के रूम में परच्छन बीर प्लिस स्टेशन में परवेश करता है, और एक भरष और पीछे से हत्यारे दोरा हमला किये जाने का नटे करता है बाद में सिवांस सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों के एक सुरचित घर में एकटा करता है लेकिन बीर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है और सिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिवांस उसका पीछा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पाता है सिवांस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुर्सों की पैंटिंग जो मारे गैदकारियों से मिलती जुलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्ब समर्पड करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिवांस को बीर में उसी इस्तान पर बिलाया जहां उसके पता की मरती हुई थी सुकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पुलिस बल में किसी को भी रिसुआत देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सुरूपर करने का फैसला किया पहल इस से पहले कि सुकला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पुलिस की से नको बुलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुकला को किनारे कर दिया रुन रुकने के कई अनुरुद्धों के बाद एक अनुच्छिक सिवान सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हला कि सुकला के सिर्फ पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी बीता जा है और अपने पिता के पदक के पास एक माचिस पड़ी हुई है जिसमें लिखा है सत्ति में उजयते एक मरतववा बीर उसे जलाता है और सुकला को आगे लगा कर आग को आग लगा कर मार देता है सिवानस और सिखा तब बीर के पाह जाते हैं जो सिवानस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वो उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में हिबीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म 15 अगर 2018 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी पिल्म के लिए संगी साजीद वाजी टनिश बागची रूचक कौहली और आरको प्रबो मुखर जी दोरा रचित है जबकि गीस सब्बीर रहम्ध कुमार आरको प्रबो मुखर जी दानि साबरी और इकका दोरा लिखे गए थे बेग्राउंड इसकोर्शंजी से अधरी दोरा रचित था फिल्म का पहला गिर 1999 की फिल्म सिर्फ तुम से दिलबर मोल रूप से अलकाय गिनिक दोरा गया गया और नदेम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तनेश भास की दोरा निहा का कड़ दोरा एपूल गाना गया गया था धोरी बनुशाली और एकका की अवाज में बनाया गया है यह चार जुले 2008 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुराफते ही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सबी संस्क्रडो अर्भी भासस सहित के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियोन बीज इस पे इस गाने को मिले थे फिलम का दूसरा गित पानियोसा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुले 2008 को रिलीज किया गया था जिसे 26 जुले 2008 को वाजित खान दौरा फिर से बनाय गया गया था 14 अंतिम की तेरे जिसा जिसे आर्को प्रभू मखलची और तुलसी दौरा गया गया था एक अगस्त को रिलीज किया था 2018 सांट्रेग एक अगस्त जुले 2008 को टी सिरीज दौरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार एहरम, तेरे जिसा जिसे गया था तरेश बाज की रोचक कोली, चाजिद वाजिद अरको ने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजु, रेस्थरी, गोल्ट और बागी टू के बाद, 2018 की पांच वी सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.218 करोड और 10.26 करोड का सुद संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रे 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रे सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेश सी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्मिजेते का विस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अबराम और दिब्या खोसला कुमार के साथ मोखी भूंकाली भाने के बास जुकल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफिरी दोर निदेशित और भुषड कुमार करशल कुमार मोनिस्सा अडवानी मधु भोजवानी और निखल अडवानी दोर निर्मित होगी सत्मिजेते टू सेर्शक्स यह 13 मैं 2021 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्मिजेते नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फार्मूलों में जकड़ी सत्मिजेते में मिलन निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्में बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराया गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पुलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पुलिस बिभाग में हलचल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनुज बैचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वह इस पुलिस के दुस्मन को ढूड़ निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवांज को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात कलता है और चुनेती देता है सिवांत के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्या क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते हैं कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यह राज खुलता है कि बीर हत्या क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वरादी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुस्मन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वह धेर सारे पुलिस आफसर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वह भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिलकुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धिरे धिरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है सार्याम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुच कर वा अपना काम कर जाता है दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वा असहाय ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बात भी गले नहीं उतरती क्यों वा अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफिरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा की किसी भी तरह फाइट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सिन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सिन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इनमें कई अन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जॉन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है। जॉन अबरहम का चेहरा पूरी फिल्में एक सा रहा। कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता। फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जॉन की पॉल खुल जाती है। मनोज बाजपरी अब एक जैसा भीने करने लगे हैं। बागी टू का ही एक्स्टन्ट सत्मे जयते में नजराता है। नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए। आईसा का अभीने निरास जनक है। सत्मे जयते के बारे में सत्वात यही है कि इससे दूर ही रहा जाये तो अच्छा है। किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम अब अक्रम सा साथ काम नहीं करते। ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्छे की जिगा जोन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है। आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयज करम मसाला और हाउस फुल जैसे फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं। लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छेक मार हौकी खलाड़ी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को भुनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बाजबी के पास सत्त में उत जायते थी। इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है। पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फश कर आत्म हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है। पुलिस फोर्स में मौझूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना। करप्ट आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा। मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके हैं। ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपर्मेंट हैरत करता है। हाला कि देशबक्ती फिल्मों के जबाचपे, एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मद्रासकाइपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौझूद हैं। आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे। इस फिल्म में मोल प्लाट में एक्सर कुमार की फिल्म कबर इस पैक का हाएंग और आपको दिखाए देगा। लेकिन क्योंकि मिलन को इस से पहले देश भक्ति फिल्म पराने का एक्स्पिरियंस नहीं है, शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है। फिल्म में नुरा फतही का दिल बरगाना अ मनोज बाजबे की डालॉग शीटी बजाने लाइक हैं और फिर इस फिल्म में जॉन का मसा अमका मसल पार आपको कल के जिम के लिए प्रेज़ करता है। मनोज बाजबे फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कंजोर स्क्रिप में अच्छा काम करती हैं इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की प्रेडिक्टेबल कहानी हाला कि फिल्म एक मसला इंटर्टेनर है और अगर आपको परमाड़ वह अच्छी लगी थी तो यह फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर अधे घंटे में ही परेशान कर सकती है यह मारधार से भरपूर एक एक्छन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाप जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर वेश्ट है बीरनी जोन पर यह केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोसिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बीर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है डी सीपी सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस आपसर है जो किलर के माइंट में च मुझने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते हैं फिल्म का डारेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब हैं आप डिशाइड नहीं कर सकते कि दोनों मेंसे ज्यादा खराब क्या है फिल् हम हमेशा की तरह समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एटिट्यूड के अलावा वह किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वह स्क्रीन पर कौन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्ष इसको साप करती है एंजियो में बच्चों को पढ़ाती है और प्रिंटिंग भी करती है ऐसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपेई ने अपने किलदार के साथ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेवकूपिया उनके सांदार अभिने पर भार नी पड़ती है अमरत की अलबम का मेजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोन अबरहम अब एक संथिलर सत्मय जयते के साथ हाजिर थे गुच्से से भरा बैठा एक सक्स कैसे है किले दम पर करफशन के खिलाप सतर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुआत में बीर एन जोन अबरहम एक पुलिस वाले को जिंदा जला देता है और इस घरना के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है यह फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलि पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिप्त है वो इसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज बाजपई को दिया जाता है सुतंजरता दिव जानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लेचर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते है फिल्म यथार्थ से दूल दिखाए देती है हालाकि जान कई एक्शन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फारते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उन फिल्म परमाडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्षे कमार की राह चलने वाले जोन अबरहम और मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमार हैं बारी डायलॉग डिलिबरी और एक्शन मसाला फिल्में काफी पसंद हैं तो ये फिल्म एक ब परदस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्शन और समादो को दरसा गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुज बाजबे के बीच चोर स्पाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से जचती है फिल्म का बैग्राउंड स्कोर डूबे नजराते हैं मनिश चोधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायो पिक और मुद्दो पराधरित फिल्में बॉक्स अफिस पर लगातार च्छाई रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गए कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपूर मस बातियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्य में जाते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित होरो निजाना अबरहम हर कथित मुझरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वजह है कि भरष्टाचार का आरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा की भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देश भक्ती के कुछ पार पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं मनुज बाजपी और जान अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इसक्रिप्ट इसमें फेल हो गई सत्मे जैते इंतकाम और अच्छाई के सालो पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी पर दलसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच् सबसे इसे कमज़वर बनाता है सत्मे जैते देश भक्ती और सोसल मैसेज देने में नाकामयाब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी आडियंस मसाला फिल्मों पर अपनी चेब धीली करती है इसके लोगा लंबे विकेंट का फा धारीद फिल्म सत्मे जैते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्षन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जात आपनी आखों से ऑपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिन्दिगी के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्सन को मिटाना अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए बीर करप्सन कर रहे है पुलिस वालों को जिन्दा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है DCP स्वांसरी मनुजबाजबे की इंट्री और तब ही शुरू होता है लुका चिपी का ये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुझ बैजपे के तो हर बार की तरह है एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुझ बैजपे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टिर साइसा सर्मा ने अपने किलदार को बाखो भी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत अच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के मुजिक की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नुरा फतेही का आउतार लोगों को काफी पसंद आये था फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे खास करके हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी के डालॉग की तो आप कोशियर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौके इन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर इसक्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है सत्मय जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशित 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्षन फिल्र फिल्म है टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आट वाडरा जोकी 2013 में आई थी के बाद जोन अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है इसको निर्देशित क्या था मिलन मिलाब जाफेरी ने लिखी गए थी मिलन मिलाब जाफेरी के दोरा इसमें संगीत दिया था साजिद वाजिद और तरिश बाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बेगराण मिजिक दिया था संजे चोधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई ही थी 110 करोड रुपे सत्में जैते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्स 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्स 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनिमा घरो में रिलिज हुई थी 25 स्क्रीन पर शुरू हुई इस फिल्म को समिशकों से मिली चुली प्रतकरिया मिली और अक्षे कमार अपनी तरीमा काक्ती की सपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्में जैते को दर्शकों ने खुप सराहा और एरेटेट फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफ़र रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉली बुड फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मे जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतर्ग बीरेंद्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधिकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधिकारी स्वांस राथोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरीर की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो भर शंबंद भी बनाता है बढ़ती लासों की संख्या से चिंतित और अन्य पुलिस को भाई भी देखकर आयुक्त मनीज सुकला ने हत्यारे को पकड़ने के लिए कमांदार अधिकारी सिवांस को बलाया हवाज बदलने वाले अप्लीकेशन का प्योगरते विए बीर सिवांस को फोन करता है और एक भरस्ट रधकारी को जान से मारने की धमकी देता है सिवांस को विश्वास दिला जाता है कि एक पुलस एस्टेशन को निसाना बने गया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरस्ट प्लिस वाले को उसे लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जान सुरू करता है और हत्या के पैटन को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाच्छ वाई अच्छर से शुरू होने वाले एक स्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिनों हत्यारे के प्रतिच्छा कर रहे हैं एक पलिस वाले के रूप में परचन बीर पलिस स्टेशन में परबेश करता है और एक भरष्ट पलिस वाले को परतालित करता है निदोस संदिक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पलिस वाले को जलता हुआ देखने के लिए इस टेशन पहुंचता है बीर भागने में सफल हो जाता है और बाद में सिवांस को उसके घर पर मिलता है जहांए दोनों भाई होने का खुला सा करते हैं बीर और सिवांस से स्पताल जाते हैं जहां जला हुआ अधिकारी जिन्दा पाय जाता है बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना बनाता है और चुपके से कमरे में खुच जाता है अधिकारी को एक बार फिर आग लगा देता है साहरन बजने की आवास सुनकर सिवांस कमरे में आता है और दर्वाजा खोलते हैं एक भी स्पोर्ट की चपेट में आ जाता है बीर बाथरूम में लोटता है, खुद को घाल पाता है और पीछे से हत्यारे द्वारा हमला किये जाने का नाटक करता है बाद में सुवांस सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों के एक सुरचित घर में एकटा करता है लेकिन बीर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है और सिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिखा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पाता है सिवांस तब बताते हैं की कैसे बीर के आतंकित पुर्षो की पैंटिंग जो मारे गैदकारियों से मिलती जुलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्ब समर्पड करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिवांस को बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पता की मरती हुई थी सुकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चोक जाता है कि उसने अपने पिता को फ़साय क्योंकि उसने पिलिस बल में किसी को भी रिस्वत देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सोन उपर करने का फैसला किया पहल इस से पहले कि सुकला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पुलिस के से नकब बुलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुकला को किनारे कर दिया रुन रोकने के कई अनुर्दों के बाद एक अनुचिक सिवान सुकला को मारने से पहले बीर को गुली मार देता है हलाएकि सुकला के सरीर पर दाड़े गये मिट्टी के तेल को मحσूस करना अभी भी दाजा है और अपनी पिता के पदक के पास एक मांचिस पड़ी हूई है जिसमें लिखा है सत्धि में उजएते एक मरतव हुआ बीर उसे जलाता है और सुकला को आगे लगाकर मार देता है सिवांस और सिखा तब बीर के पाह जाते हैं जो सिवांस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वो उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में ही बीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म 15 अगर 2018 को भारती सुतंतरता दिवस के मोके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी जिसे भारत में पचीस सु स्क्रीन पर रिलीज किया गया था पानियोसा और तजदार ए हराम गाने रिलीज से पहले ही हिट हो गये थे जबकि दिलबर साल का ब्लॉक बास्टर गेत बन गया था फिल्म के लिए संगी साजित वाजित तनिश बागची रुचक कोहली और आरको प्रबो मुखर जी दोरा रचित थे दिलबर मोल रुप से अलकाय गिनिक दोरा गया गया और नदिम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तनिश बास्ट की दोरा नहा का कड़ दोरा पूल गाना गया गया था धोरी बन शाली और एका की आवाज में बनाया गया है यह चार जुले 2008 को रिलीज किया गया था मध्यपूर भी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फतेही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सभी संस्क्रडो अर्भी भासा सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के वा यूटूब पर बिलियन बीज इस पे इस गाने को मिले थे फिल्म का दूसरा गित पानियो सा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुलाई 2018 को रिलीज किया गया था मुलुरुप से साबरी बज़र दोरा रिचित और गया गया था जिसे 26 जुलाई 2018 को वाजित खान दोरा फिर से बनाया गया और गया था 14 जिसे आर्को प्रवु मखरजी और तुलसी दोरा गया गया था 1 अगस्त को रिलीज किया था 2018 सांट्रेग 1 अगस्त 2018 को टी सिरीज दोरा चारी किया गया था इसमें कुल 4 गाने थे दिलबर, पानियो सा, तजदार ए हरम, तेरे जिसे गया था तने शिबाज की रोचक कोहली, चाजिद वाजिद अरको ने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थरी, गोल्ड और बागी टू के बाद 2018 की पांची सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.18 करोर और 10.26 करोर का सुद्ध संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रह 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रह सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विज़े सी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्में जियते का बिस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अब्रहम और दिब्या खोसला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बास्युकल की पुष्ट की गई यह मिलियन मिलाब जाफिरी द्वारनी देसित और भोचल कुमार करशल कुमार, मोनिस्सा अडवानी, मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वार निर्मित होगी सत्में जेते टू सेर्शक सेया 13 मई 2021 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्में जायते नामक फिलम उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसी पिटी कहानी और बासी हो चुके फारमूलों में जकड़ी सत्में जायते में मिलन निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिलमें बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराय गया है फिलम में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा न गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वह भरष्ट पुलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पुलिस बिभाग में हल्चल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवान यानि मनुज बैचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वह इस पुलिस के दुस्मन को ढूड़ निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वह सिवान्स को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात कलता है और चुनेती देता है सिवांत के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्या क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते है कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खुलता है कि बीर हत्या क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारादी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुसमन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वह भेर सारे पुलिस आफसर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वा भरष्ट पुलिस ओफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है साहरे राम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुश कर वह अपना काम कर जाता है दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वह असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बात भी गले नहीं उतरती क्यों वह अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा की किसी भी तरह फायट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सिन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सीन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इनमें कई उन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जोन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जोन अबरहम का चेहरा पूरी फिल्में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जोन की पॉल खुल जाती है मनोज बाजपरी अब एक जैसा बिने करने लगे हैं बागी टू का ही एक्स्टेंट सत्मे जैते में नजराता है नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए आईसा का अब ने निरास जनक है सत्य में जयते के बारे में सत्य बात यही है कि इससे दूर ही रहा जाए तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम आप अक्रम सा साथ काम नहीं करते ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्षे की जिगा जौन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयच करम मसाला और हाउस फुल जैसे फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां छेक्षे कुमार हांके खिलाडी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुजबाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे कर अपसन के आरोब में फस कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिज़ोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौझद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिन्दा जला कर वो सत्ति की जीत करना चाहता है इस हत्यारे को रोकने के लिए डिसी पी सुवां सिने मनोजबस भी को काम पर लगा जाता है और चुहे बिल्ली के स्खेल में कई पुलिस वालों की मौत के बाद जो होता है उसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बहतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके हैं ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका ये एक्सपर्मेंट हैरत करता है हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाचपई एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरासकाइपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्स्न तिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्सर कुमार की फिल्म कबरिश बैक का हाइंग और आपको दिखाए देगा लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले देश भक्ती फिल्म पराने का एक्सप्रियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है फिल्म में नुरा फतेही का दिल बरगाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में हैं फिल्म का बेगराउंड इसकोर भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मनुजबाजबई की डालाग शीटी बजाने लाइक है और फिर इस फिल्म में जॉन का मसा अमका मसलप और आपको कल के जिम के लिए प्रेर करता है मनुजबाजबई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कंजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते जहान जॉन एक्शन में हिट हैं मनुज बचप परजिंस में ही कमाल कर देते हैं फिलम में डेबू कर ही ऐससरमा अच्छा भी ने गड़ती है और अपने किलदार में अच्छा काम करती है इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की प्रेडिक्टेबल कहानी हाला कि फिल्म एक मसाला इंटर्टेनर है और अगर आपको परमाड़ अच्छी लगी थी तो ऐ फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हलागि अगर आप लाजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो ये फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेसान कर सकती है ये मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर वेश्ट है बीरनी जौन अब्रहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो DCP सिवांस यानि मनुच बाचपई को ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोशिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है DCP सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस उपसर है जो किलर के माइंड में चलने वाले प्लैन को क्रै कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये इस क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये है इस फिल्म के साथ यही इसू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पुईंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते है फिल्म का डारेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब है आप डिशाइड नहीं कर सकते कि दोनों मेंसे ज़्यादा खराब क्या है फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफिरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेशर डालाग ने फिल्म को कॉमडी बना दिया है उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्सप्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अपने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिरोईन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीज को साप करती है एंजी ओ में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है आईसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुझ बाजपे ने अपने किरदार के सार्न नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेकूपिया उनके सांदार अभिने पर भार निपरती है अमरता खनविकर जिन्होंने सुवांस की पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है फिल्म में रोना फतेही का डांसिंग आइटम नंबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लावा आतिप असलम का पानियों सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अल्बम का मीजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखर अपने टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जान अबरहम अब एक संथिलर सत्मय जायते के साथ हाजिर थे गुच्छे से भरा बैठा एक सक्स कैसे है किले दम पर करफसन के खिलाप लड़ता है इससे सत्मय जायते में दिखाने की कोसिस की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जायते सतिता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते हुए आपको कई बार सत्तर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुआत में बीर एनी जान अबरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर्णा के बाद ही फिल्म का प्लाटते यार होता है ये फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठीकाने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर आधारित है फिल्म में जौन अबरहम जिस स्किर्दार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिपता है उसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस एनि मनुज बाचपई को दिया जाता है सुतंजरता दिवस के दिन रिलीज होने वाली इस फिल्म में देश भक्ती के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पर अच्छाई की चीत जैसे बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की कोशिश में ये फिल्म बेहद नाटकी लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में पिटाई करते हुए उन्होंने एक एंगरी एंग मैन की भूम का निभाई है मनोजबाज पे इस तरह के रोल्स पहले भी निभा चुके हैं और एक दढ़र और अपने दमदार डालाग से वे दर्शकों को बांध कर रखते हैं नियू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी फिल्म परमाडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्छे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम और मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डालॉग डिलिबरी और एक्षन मसाला फिल्मे काफी पसंद हैं तो ये फिल्म ए जबल दस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षन और समवादो को दरसा गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुज बाजबे के बीच चोर स्पाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से जचती है फिल्म का बैग्राउंड इसक सिर्दार में डूबे नजराते हैं मनिश चौधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधारित फिल्में बॉक्स अफिस पर लगातार चाही रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गया किवे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपोर मसाला फिलम सत्मे जयते के रूम में दर्शकों के सामने आई है इसमें एक्षन के लिए जान अबरहम है अभिने के लिए मनोजबाच पे ही है आइटम सांग के लिए नूरा फते ही है और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्मे जयते ऐसी हिंसक से भरी फिलम है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित हुरो और निजान अबरहम हर कथित मजरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वज़े है कि भरष्टाचार का आरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा की भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं मनुज बाजपी और जान अबरहम के किर्दार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इसक्रिप्ट इसमें फैल हो गई सत्मेज़ेते इंतकाम और अच्छाई के सालों पुराने आइडिया को बेचने की कोश्चिस कर रही है लेकिन इसका अतेनाटकी पर दरसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन बारहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं लेकिन कभी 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 या कापी भायानों खो जाता है सची आहे कि फिल्म की कहानी आज के समय में काफी परसंगीग है लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमज़र बनाता है सत्मे जैते देशभक्ती और सोसल मैसेज देने में नाकाम्याब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी आउडियंस मसाला फिल्मों पर अपनी चेब धीली करती है इसके लवा लंबे बिकेंट का फायदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में ये ये आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जार ही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्त में जयते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्षन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजिल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जाती है फिलम की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारड़ हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिन्दिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्सन को मिटाना अपने इस मकसर को पुरा करने के लिए बीर करप्सन कर रहे पुलिस वालों को जिन्दा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है DCP स्वांसिनी मनुजबाजबे की इंट्री और तब ही सुरू होता है लुका छिपी काये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुजबाजबे के तो हर बार की तरह एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीद लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनोजवाजबे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टरस आइसा सर्मा ने अपने किलदार को बाखोवी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत आच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के मुजिक की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नुरा फतेही का आउतार लोगों को काफी पसंद आये था फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे खास करकि हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी के डालॉग की तो आप कोशियर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है सत्मय जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशिद 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्षन फिल्लर फिल्म है टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद जौन अबरहम और बाजबे के भीच दूसरे सहियों को ये चिने हित करती है इसको निर्देशिद के था मिलन मिलाब जाफेरी ने लिखी गए थी मिलन मिलाब जाफेरी के दोरा इसमें संगीत दिया था साजिद वाजिद और तरिशिबाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बैगराण मिजिक दिया था संजे चौधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई हुँ थी 110 करोड रुपे सत्मय जैते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्स 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्स 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनेमा घ्रों मेरे लिज हुई थी 25 स्क्रीन पर शुरू हुई इस फिल्म को समिशकों से मिली चुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अपनी तरीमा काक्ती की चपोर्ड ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मय जैते को दर्शकों ने खोब सराहा और एरेटेट फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफ़र रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाय करने वाली बॉली बुट फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मय जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतरक बीरेंद्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधकारी स्वांस राथोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरेर की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो रिचारियों का सफाय करने के लिए जिंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नमक पहसुचिकस्षक के साथ गहनिश संबंद भी बनाता है बढ़ती लासों की संखेस चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला निहत्यारे को पकड़ने के लिए क मांदार अधिकारी सिवांस को बलाया अब आज बदलने वाले एप्लीकेशन का उप्यों करते विए बीर सिवांस को फोन करता है और एक भरस्ट रिदकारी को जान से मारने की धमकी देता है सिवांस को विश्वास दिलाया जाता है कि एक प्लिस स्टेशन को निसाना बनाया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरस्ट प्लिस वाले को लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जांश शुरू करता है और हत्या के पैटर्न को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाच प्लिस वाले के रूप में परचन पुले बीर पुलिस स्टेशन में परवेश करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परतारित करता है निर्दोस संदिक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पुलिस वाले को जलता हुआ देखने के लिए इस टेशन पहुंचता है बीर भागने में सफल हो जाता है और बाद में सिवांस को उसके घर पर मिलता है जहांए दोनों भाई होने का खुलासा करते हैं बीर और सिवांस अस्पताल जाते हैं जहां जला हुआ अधिकारी जिन्दा पाय जाता है बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना ब और पीछे से हत्यारे दोरा हमला किये जाने का नाटे करता है बाद में सिवान्स सभी भरष्ट पुलिस कर्मियो की एक सुरस्चित गर में एक टा करता है लेकिन बीर इस से जलाने में काम्याब हो जाता है और सिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिवान्स उसका पीछा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पता है सिवान्स तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुरसो की पैंटिंग जो मारे गयतकारियों से मिलती जलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवान्स बीर को आत्ब समर्पड करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिवान्स को बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पिता के मरती हुई थी सुकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सुवान्स चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पिलिस बल में किसी को भी रिसुआत देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सुरूपड करने का फैसला किया पहले इस से पहले कि सुकला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पलिस की सज़ना को बोलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पलिस कर्मियों को माड ढला और सुकला को किनारे कर दिया रोकने के कई अन्हरद्धू के बाद एक अनुछक सिवाँ सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हाला कि सुकला के सरीर पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी भी बीता जा है और अपने पिता के बदक के पास एक माचिस पड़ी ही है जिसमें लिखा है सत्ति में उजयते एक मरतववा बीर उसे जलाता है और सुकला को आगे लगा कर आग को आग लगा कर मार देता है सिवांस और सिखा तब बीर के पास जाते हैं जो सिवांस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वो उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में हिबिर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म 15 गर 2018 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षे कुमार की गोल्ड के सार रिलीज हुई थी जिसे भारत में 25 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था पानियोसा और तज़दार ए हराम गाने रिलीज से पहले ही हिट हो गये थे जबकि दिलबर साल का ब्लॉक बास्टर गेत बन गया था फिल्म के लिए संगीज साजिद वाजिद तनिश बागची वुचक कोली और आरको प्रबो मुखर जी दोरा रचित थे जबकि गीज सब्बीर रहमत कुमार आरको प्रबो मुखर जी दानी साबरी और एकका दोरा लिखे गये थे बैग्राण इसकोर संजी सोधरी दोरा रचित था फिल्म का पहला कि 1999 की फिल्म सिर्फ तुम से दिलबर मोल रूप से अलकाय गिनिक दोरा गया गया और नदेम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तरेश भास की दोरा निहा का कड़ दोरा एपूल गाना गया गया था धोरी बनुशाली और एकका की आवाज में बनाय गया है यह चार जुले 2008 को रिलीज किया गया था मधिपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फते ही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सबी संस्क्रडो अर्बी भासस सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियोन बीच इस पे इस गाने को मिले थे फिल्म का दूसरा गित पानियोसा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुले 2008 को रिलीज किया गया था जिसे 26 जुले 2008 को वाजित खान दौरा फिर से बनाया गया गया था 14 अंतिम की तेरे जिसा जिसे आर्गो प्रभू मखरजी और तुलसी दौरा गया गया था एक अगस्त को रिलीज किया था 2018 सांट्रेग एक अगस्त को टी सिरीज दौरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार ए हरम, तेरे जिसा जिसे गया था तरे जिस बाज की रोचक कोली, चाजित वाजित अर्खोंने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थिरी, गोल्ड और बागी टू के बाद 2018 की पांच यह सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.218 करोड और 10.26 करोड का सुद्ध संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रह 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रह सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेशी बॉक्स आपस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्मेजयत्य का विस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अबरहम और दिब्या खोसला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बास्यूकल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफेरी द्वारनी देशीत और भुषण कमार करश्ण कमार मोनिस्सा अडवानी मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वारनी द्वारनी रमित होगी सत्मेजयत्य टू सेर्शक्स यह 13 मैं 2021 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफेरी ने सत्मेजयत्य नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फारमूलों में जकड़ी सत्मेजयत्य में मिलन निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्में बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराय गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पलिस विभाग में हलचल मत जाती है पलिस इंस्पेक्टर सिवान जैनि मनोज बाचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वह इस पलिस के दुसमन को ढूर निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवान्स को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात करता है और चुनेती देता है सिवांत के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्या क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते हैं कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यह राज खुलता है कि बीर हत्या क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर दोरा दी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुसमन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वह धेर सारे पुलिस आपसर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वा भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है साहरे राम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुश कर वा अपना काम कर जाता है दूसरी वार सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वा असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बाद भी गले नहीं उतरती क्यों वा अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा की किसी भी तरह फाइट सीन डाले जाएं उन्हें स्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समादों का है सीन में किसी भी तरह समाद को डाला गया है फाइट सीन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हाला कि इन में कई उन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जोन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जोन अबरहम का चेहरा पूरी फिल में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जोन की पॉल खुल जाती है मनुज बाजपरी अब एक जैसा बने करने लगे हैं बागी टू का ही एक स्टमे जैते में नजराता है नई हरोईन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हरोईन होना चाहिए आईसा का अभिने निरास जनक है सत्मे जैते के बारे में सत्वात यही है कि इससे दूर ही रहा जाये तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम आपकरम सा साथ काम नहीं करते ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्छे की जिगा जोन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयज करम मसाला और हाउस फुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जाक्छे कमार हांकी खिलाडी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहसरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फश कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौज़ूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिन्दा जला कर वो सत्ती की जीत करना चाता है इस हत्यारे को रोकने के लिए DCP सूवांस निमनोजबस बेही को काम पर लगा जाता है और चुहे बिल्ली के स्केल में कई पुलिस वालों की मोत के बाद जो होता है उसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्मे बना चुके हैं ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपर्मेंट हैरत करता है हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरास कैफे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्चा कुमार की फिल्म गबर इस बैक का हायंग और आपको दिखाए देगा लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले देश बक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिक्षरने लगती है फिल्म में नुरा फतही का दिल बरगाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में है फिल्म का बेग्राउंड इसकोर भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मनुजबाजपई की डालाग शीटी बजाने लाइक है और फिल्म में जॉन का मसाअमका मसलप और आपको कल के जिम के लैप्रेर करता है मनुजबाजपई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एकसपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कमजờ स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते जहां जोन एक्शन में हिट हैं मनोच बाजपरी परजन्स में ही कमाल कर देते हैं फिल्म में डेबु कर ही ऐसा सर्मा अच्छा भी नेकरती हैं और एपने कृदार में अच्छा काम करती हैं इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की Predictable कहानी हाला कि फिल्म एक मसाला entertaining है और ऐगर आपको परमाडो अच्छी लगी थी तो तो एफिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर आप Logic Cinema देखने वालों में से हैं तो ये फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है, ये मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है, फिल्म सत्न में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है, डारेक्टर मिलाप जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर तो DCP सिवांस यानि मनुजबास पर ये केस दिया जाता है, सिवांस किलर को पकड़ने की कोशिस करता है, और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है, बेरके किलर बनने के पिछे की कहानी भी है, DCP सिवांस राथोर एक इमानदार पुलिस और एक पुएंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते हैं फिल्म का डारेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब हैं आप डिशाइड नहीं कर सकते कि दोनों मेंसे ज् पॉस्बल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एटिट्यूड के अलावा वे किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वे स्क्रीन पर काउन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इस से कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्सप्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिरोईन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीज को साप करती है एंजी खनविकर जिन्होंने सुवांस की पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है पिलम में रोना फतेही का डांचिंग आइटम नंबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लवा आतिप असलम का पानियों सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का म्यूजिक भी सूध इस फिलम को देखकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोनो बरहम अब एक संथिलर सत्मयों जैते के साथ हाजिर थे गुच्छे से भरा बैठा एक सक्स कैसे है किले दम पर करफ्षन के खिलाप लड़ता है इससे सत्मयों जैते में दिखाने की कोस्स की गई है फिलम की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मयों जैते सतिता से मेलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिलम को देखते भी आपको कई बार सत्तर और असी के दसक के फिलमों की याद आ सकती है फिलम की सुरुआत में बेरे निजाना बरहम एक पुलिस फोर्स में फहले करप्सन पराधारित है फिलम में जोन अबरहम जिस किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे बिलते हैं बुराई पर अच्छाई की चीत जैसे बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की कोशिश में फिलम बेहद नाटकी लगती है फिलम की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लचर स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते हैं फिलम यथार्थ से दूर द बाचुके हैं और एक दढ़र और अपने दंदार डालाग से वे दर्सकों को बांध कर रखते हैं नियू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉन्पिन नजराई हैं फिलम पर माडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्छे कुमार की राह चलने वाले जोन अ अब मसाला देशबक्ती फिलमों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डालॉग डिलिबरी और एक्टर मसाला फिलमें काफी पसंद हैं तो ये फिलम एक बार देखी जा सकती है फिलम की कहानी सामान है समवादों को काफी दंदार तरीके से लिखा गया है जिसके उज जोन अबरहम और मनुजबाजबे के बीच चोर सपाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से जचती है फिलम का बैगराउंड स्कोर बढ़िया है और बरस्टा चार खतम करने के लिए परियोग में लाए गया स्टाइल को अच्छे तरीके से दरसा आ गया है मनुजबाज सही एक मसाला फिलम को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरित फिलमें बाक्स अफिस पर लगातार चाही रही लेकिन इस दोर में फिलमकार भोल गया कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरे के मसाले जाने चाहिए इसलिए कमर्सिल मसाला फिलमों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपूर मसाला फिलम सत्मय जायते के रूम में दर्शकों के सामने आई है इसमें एक्सन के लिए जान अबरहम है अब इने के लिए मनोजबास पे ही है आइटम सांग के लिए नुरा फते ही हैं और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्मे जाते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित हुरो अनिजाना अबरहम हर कथित मजरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वज़े है कि भरष्टाचार का अरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर करोशिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा की भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं मनुज बाजपी और जान अबरहम के किर्दार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इस क्रिप्ट इसमें फेल हो गई सत्मे जैते इंतिकाम और अच्छाई के सालों पुराने आइडिया को बेचने की कोश्चिस कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी परदर्सन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं लेकिन कभी कभी या काफी भायान अख हो जाता है सच या है कि फिल्म की कहानी आज के समय में काफी परसंगी गए लेकिन फिल्म में इस कहानी को कहने का तरीका सबसे इसे कमज़र बनाता है सत्मय जैति देश भक्ती और सोशल मैसेज देने में नाकामयाब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जार ही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्मय जैते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्शन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजिल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जाती है फिल्म की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारण हुए आतमात्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्शन को मिटाना